alwar शहर के अग्रसेन चौराहा के समीप कृषि उपज मंडी में इन दिनों सरसों की आवक बहुत कम हो रही है। मंडी में अब की बार छह हज़ार दो सौ रुपए से लेकर छह हज़ार दो सौ पचास रुपए तक की अच्छी बिक्री देखी गई। इस टाइम मंडी में करीब पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार कट्टों की आवक हो रही है, लेकिन फिर भी बहुत कम है। इस टाइम मंडी में सरसों की आवक बाहर से हो रही है, यहाँ पर सरसों की आवक नहीं है, इसलिए अभी फिलहाल पचास रुपए सरसों में तेजी के भाव हो सकते हैं। उन्होंने बताया कि अभी फिलहाल किसान बाजरे की कटाई करने में लगा हुआ है और मंडी में किसान बाजरा लेकर पहुंचने लग गए हैं। उसके बाद जब पूरी तरह खेतों में बाजरा कट जाएगा, उसके बाद किसान सरसों की बुआई करेगा और सरसों की बुआई होने के बाद जब सरसों कटने का समय आएगा तब किसान सरसों की फसल लेकर कृषि उपज मंडी की तरफ रुख लेगा और किसानों की सरसों की बिक्री भी जोरों पर होगी।
सरसों की आमदनी बहुत कम है मंडी में। मंडी की आमदनी कम होने से बाजार थोड़ा अच्छा है। हमारे यहाँ बासठ सौ से बासठ सौ पचास तक ऊपर में सरसों बिका है। अराइवल बहुत कम, पंद्रह सौ दो हजार कट्टी आती है और मिलों वालों का पूरा पेट भरता नहीं है, तो बाहर से लोग सरसों मंगा रहे हैं। सरसों बाजार कुछ ऐसा लगता है कि सौ पचास रुपया और भविष्य में बढ़ सकता है।
जी। किसानों के द्वारा किस तरह की इस समय?
किसान अभी माल देख रहे हैं, ला नहीं रहे हैं। किसान पहले तो अभी सरसों की बिजाई करने में लगे हैं। दस पाँच दो चार पाँच दिन में जो है बिजाई शुरू हो जाएगी जोरों से। अपने कनागतों के बाद तो नवरात्रा में बहुत जोरों से हो जाएगी और इस पंद्रह दिन के आगे पीरियड में जो है सरसों सारी बिजाई हो जाएगी। उसके बाद ही किसान सरसों मंडी में लाने की सोचेगा।
जी। तो इस समय के आज वर्तमान के भाव सरसों के क्या हैं?
जी वर्तमान के भाव आज बासठ सौ पचास तक ऊपर में है, नीचे में बासठ सौ साढ़े इकसठ सौ तक बिका है, पर बाजार थोड़ा सा सौ डेढ़ सौ रुपया और बढ़ सकता है, ऐसा लोगों का मन भी है और आभास भी होता है। तेल का थोड़ा सा दीपावली नजदीक है, इसके हिसाब से तेल का बिक्री भी शुरू हुआ है।
जी। क्या शुभ नाम है सर आपका?
मेरा नाम निरंजन लाल है। नई मंडी यार्ड जीवी वाला से हमारा ये दुकान है। जी।